क्या जमानत पर आज़ाद अभियुक्त को चार्जशीट प्रस्तुत किए जाने तक प्रत्येक तारीख पेशी पर अदालत आने की आवश्यकता होती है? आइए जानते हैं क्या कहता है इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट का आदेश। न्यायालय में आरोप पत्र दाखिल होने तक जमानत पर आज़ाद अभियुक्त को प्रत्येक पेशी पर न्यायालय में व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होने की आवश्यकता नहीं है। दरअसल आमतौर पर होता यह है कि किसी आपराधिक प्रकरण में अभियुक्त जमानत पर आज़ाद है और अभी तक पुलिस द्वारा चालान अर्थात आरोप पत्र न्यायालय में दाखिल नहीं किया गया है। अभियुक्त प्रत्येक पेशी पर न्यायालय में आता है और हस्ताक्षर करके चला जाता है। यह प्रक्रिया एक दो नहीं, बल्कि अनेक तारीख पेशी पर यूं ही रूटीन ऑर्डर शीट चलती रहती है, क्योंकि हर बार पुलिस द्वारा चालान प्रस्तुत करने के लिए और समय मांग लिया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि यदि अभियुक्त की एक दफ़ा जमानत हो गई है तो उसे आरोप पत्र दाखिल होने तक न्यायालय में व्यक्तिगत रूप से प्रत्येक पेशी पर उपस्थित होने की आवश्यकता नहीं है। इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट का महत्वपूर्ण निर्णय free legal aid committee Jamshedpur versus state of Bihar को पढ़ा जाना चाहिए, जिसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अभियुक्त की कठिनाई को समझते हुए यह कहा कि accused released on bail not required to appear before the court until chargesheet is filed and process is issued by court. अर्थात जमानत पर आज़ाद अभियुक्त को चार्जशीट प्रस्तुत किए जाने तक प्रत्येक पेशी पर अदालत आने की आवश्यकता नहीं होती है। आशा है यह जानकारी आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। कानून से जुड़े ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं एक और नए वीडियो में ऐसी ही उपयोगी जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।